हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरी और एक न्यू वीडियो में। इस वाले वीडियो में मैं आपको प्रोफेशनल एडिटिंग करके दिखाने वाला हूँ। जहाँ फ्रेंड्स, मैं आज इस वाले वीडियो में 26 January यानी कि रिपब्लिक डे हमारे पूरे भारत देश में मनाया जाता है, उसको सम्मानित करते हुए मैं आज आप लोगों को कुछ 26 January की Photo Editing करके दिखाने वाला हूँ। जो गाइस आप लोगों को पता ही होगा कि गाइस आप लोग अगर इस तरह की Photo Editing करके जो इंस्टाग्राम पे अपलोड करोगे तो आपके फ़ोटो को जो लाइक्स और comment भर के आने वाले हैं। सो फ्रेंड, इस वाले Photo Editing को सीखना बहुत ही आसान है। बस आप लोगों को वीडियो को पूरा अंत तक देखना होगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे करना, ताकि आप लोगों को ऐसे ही अमेजिंग एडिटिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। सबसे पहले फ्रेंड्स, हम इस बैकग्राउंड वाले फ़ोटो को जो है PicsArt application में ले जाएंगे और इस एडिटिंग में जितने भी फ़ोटो और png का यूज़ करूँगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो वहाँ से आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। इस वाले बैकग्राउंड फ़ोटो को लेने के बाद आपको एड वाले फ़ोटो पर जाना है और आपको कुछ अपने तिरंगे वाला जो png है आपको उसको ऐड करना होगा। मैं कुछ इस तरह से ऐड कर लेता हूँ। इस png को ऐड करने के बाद फ्रेंड्स कुछ यहाँ से पकड़ के आपको इस तरह से इसको उल्टा कर देना है। इससे हमारी फ़ोटो पर जो है बैकग्राउंड में अच्छे से सूट करने लगेगा। कुछ इस तरह से सीधा करने के बाद हम यहाँ पर अच्छी तरह से सेट कर लेते हैं इस वाले फ़ोटो को। आप लोगों को टाइम देकर अपने फ़ोटो को जो है इस तरह से आराम से और अच्छी तरह से यहाँ पर सेट कर देना है। मैं कुछ इतना एडजस्ट कर लेता हूँ अपने फ़ोटो को। इस तरह से अच्छे से फ़ोटो को सिलेक्ट करने के बाद फिर से हमें एड वाले फ़ोटो पर जाना है और हमारा जो मॉडल वाला फ़ोटो रहेगा उसको आपको ऐड कर लेना है। उस वाले मॉडल फ़ोटो का जो बैकग्राउंड में मैंने पहले से रिमूव करके रख लिया है, आपको अगर रिमूव करना नहीं आएगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप सीख सकते हो बहुत ही आसानी से। हमारे मॉडल फ़ोटो को जो कुछ इस तरह से बड़ा करके यहाँ पर अच्छी तरह से एडजस्ट करना होगा। इतना फ़ोटो को जो है एडजस्ट करने के बाद फिर से हमें एड वाले फ़ोटो पर जाना है और हमें दूसरे वाला png जो है आपको उस वाले png को ऐड करना है। इस वाले png को ऐड करने के बाद हम अपने पैरों के नीचे जो है शेडो की तरह इस्तेमाल करने वाले हैं ताकि हमारी फ़ोटो जो है रियलिस्टिक दिखने लगे। इस ब्लैक png को ऐड करने के बाद आप लोगों को कुछ इस तरह से छोटा करके जो है आप लोगों को अच्छे से एडजस्ट करना होगा। मैं यहाँ से इस तरह से कर लेता हूँ। इस तरह से एडजस्ट करने के बाद हमारे पैरों के नीचे जो है इस तरह से हम लगा देंगे। कुछ इस तरह से स्क्रॉल करते ही आपको इस ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन में जाना है और इसको आपको ओवरले पे रख लेना है। उसके बाद इस ब्लैक वाले png को फ़ोटो को कुछ इस तरह से जूम करके पैरों के नीचे अच्छी तरह से छोटा सा आकार करके हम लोग लगा देंगे। कुछ इस तरह से मैं कर लेता हूँ। आपको आराम से अपनी फ़ोटो को जो है इस तरह से ऐड करना होगा।
अच्छी तरह से फ़ोटो को इस तरह से हम लोग ऐड कर लेते हैं। इतना ऐड करने के बाद गाइज हम लोग फ़ोटो को ओपोसिटी जो है इसकी कम कर देते हैं, कुछ इतनी रखनी नहीं है आपको, सेवेंटी के आसपास मैं कुछ इतना रख लेता हूँ। उसके बाद इस वाले png के हमें डुप्लीकेट लेयर बना लेनी है। यहाँ पर क्लिक करके इस डुप्लीकेट वाले लेयर पर क्लिक करके हमें डुप्लीकेट लेयर बना लेनी है। कुछ इस तरह से हम लोग एडजस्ट करके पैरों के नीचे यहाँ भी लगा देते हैं। हमें कुछ एक्स्ट्रा शूज़ पर जो ब्लैक आया है हम उसको रिमूव करने के लिए इस रिमूव वाले ऑप्शन में जाएंगे। कुछ यहाँ से इस तरह से सेटिंग करके हम जो शूज़ पे एक्स्ट्रा शेडो आया है उसको रिमूव कर देते हैं। अच्छी तरह से रिमूव करने के बाद हम लोग यहाँ से अपने फ़ोटो को डन कर लेते हैं। इतना करने के बाद फ्रेंड्स हमें फिर से ऐड वाले फ़ोटो पर जाकर एक और png को ऐड करना होगा। मैं ऐड कर लेता हूँ उस वाले png को भी। इस ब्लैक वाले png को आप लोगों को ब्लेंडिंग में जाकर स्क्रीन कर देना है। इस तरह से स्क्रीन करने के बाद हमारी फ़ोटो का जो कुछ इस तरह से यहाँ पर हम नीचे लाकर कुछ एडजस्ट कर लेते हैं फ्रेंड्स। अच्छी तरह से आप लोगों को एडजस्ट करना होगा। इस तरह से एडजस्ट करने के बाद हमें इसका भी डुप्लीकेट लेयर बना लेना है। यहाँ से यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को इसको उल्टा कर देना है। कुछ इस तरह से पकड़ कर आपको उल्टा कर देना है और फ़ोटो को दूसरी साइड से जो इसको भी लगा देना है आप लोगों को। कुछ इस तरह से लगाने के बाद हमारी फ़ोटो जो PicsArt में बन के कुछ तैयार हो चुकी है। यहाँ से डन करने के बाद हम अपने फ़ोटो को जो है PicsArt में इसे सेव कर लेते हैं। यहाँ से ड्रॉ वाले टूल में जाना है आप लोगों को और यहाँ से थ्री डॉट में जाकर यहाँ से अपने फ़ोटो को सेव कर लेना है अपने गैलरी में। अगर आप लोगों की फ़ोटो यहाँ से सेव नहीं होती है तो आप लोग यहाँ से जाकर जो अपनी फ़ोटो को यहाँ से भी सेव कर सकते हो अपने गैलरी में। उसके बाद फ्रेंड्स हमारी फ़ोटो को जो Lightroom एप्लीकेशन में ऐड कर लेना है। आ, मैं आप लोगों को फ्रेंड्स एक प्रीसेट का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप उस वाले फ़ोटो को डाउनलोड करके कुछ इस तरह से थ्री डॉट पे जाकर इस वाले फ़ोटो की जो सेटिंग है पूरी की पूरी आपको कॉपी कर लेनी है। यहाँ से यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ। इसके बाद हमारे मॉडल वाले फ़ोटो पर जाकर इस वाले फ़ोटो की कॉपी जो है पूरी की पूरी पेस्ट कर देनी है। यहाँ पर थ्री डॉट पे जाना है आप लोगों को। यहाँ पर स्क्रॉल करते हैं आपको पेस्ट सेटिंग का बटन दिखेगा, यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। आप देख ही सकते हो एक ही क्लिक में हमारी फ़ोटो जो है कितने अमेजिंग तरीके से ऐड हो चुकी है। आप लोगों को फिर से आप लोगों को ऐसे स्क्रॉल करते हैं इस वाले टूल में जाकर विग्नेट का ऑप्शन है जो आपको कम कर लेना है, कुछ इतना ट्वेंटी रख लेता हूँ मैं। उसके बाद हमारी देख ही सकते हो गाइस हमारी फ़ोटो जो कितनी अमेजिंग तरीके से बन चुकी है। आप बिफोर एंड आफ्टर देख ही सकते हो। इतना करने के बाद फ्रेंड्स हमारी फ़ोटो जो बन के तैयार हो चुकी है। फ़ोटो को कर लेते हैं गैलरी में सेव। ऐसी एडिटिंग सीखने के लिए अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर देना और एक लाइक ज़रूर कर देना। इस वाले वीडियो को शेयर ज़रूर करना।